गुमनामी आपको ऐसे अंधेरे में ले जाती है जहां से निकल पाना हर किसी के बस की बात नहीं। ये चेहरा आपने फिल्मों में खूब देखा होगा। नाम भले ही आपके दिमाग से उतर गया हो, लेकिन ये छवि आप कभी नहीं भूल सकेंगे। ये चेहरा है Superstar Rajendra कुमार के बेटे कुमार गौरव का। कुमार गौरव कहाँ हैं और किस हाल में हैं, ये देखकर शायद आपका दिल टूट जाएगा। लेकिन जिस बेटे को हीरो बनाने के लिए राजेंद्र कुमार ने अपना बंगला तक गिरवी रख दिया था, वो बेटा कभी स्टार नहीं बन सका। राजेंद्र कुमार कभी नहीं चाहते थे कि उनका बेटा कुमार गौरव हीरो बने। वो चाहते थे कि कुमार डायरेक्शन में हाथ आजमाएं। कुमार गौरव अपने ही पिता राजेंद्र कुमार के लिए गए स्क्रीन टेस्ट में ही फेल हो गए थे। इसके बाद मायूस होकर उस समय की फिल्म सत्यम शिवम सुंदरम को असिस्ट किया था। जब चीज़ें सीख लीं तो एक बार फिर कुमार के दिल और दिमाग में हीरो बनने का कीड़ा उठ गया। कुमार ने पापा से कहा कि वो हीरो बनना चाहते हैं। राजेंद्र कुमार ने वही शर्त रखी, स्क्रीन टेस्ट दो, उसमें पास होते हो तो मैं तुम्हारी फिल्म को प्रोड्यूस करूंगा, नहीं तो तुम्हें अपना संघर्ष खुद करना पड़ेगा। कुमार का इस बार स्क्रीन टेस्ट आर के स्टूडियो में रखा गया। राज कपूर जैसे फिल्म मेकर सामने बैठे थे। कुमार गौरव काफ़ी नर्वस हो गए और वहां घबरा गए। वो कुछ बोल ही नहीं पाए। परफॉर्म करने की बात तो दूर की थी। राजेंद्र कुमार भी वहां मौजूद थे। कुमार गौरव को इस तरह से देखकर उन्हें बहुत गुस्सा आया। राजेंद्र कुमार ने कहा, दो साल तक राज कपूर जैसी शख्सियत के साथ काम करने के बावजूद तुम अपने काम में फसड्डी रह गए और फेल हो गए। तुम एक्टर बनने के लायक ही नहीं हो। फिर राज कपूर की सलाह पर राजेंद्र कुमार ने कुमार गौरव को रोशन तनेजा के एक्टिंग स्कूल में भेजा। वहां छह महीने एक्टिंग सीखने के बाद कुमार जब घर लौटे तब राजेंद्र कुमार ने बेटे के लिए एक फिल्म साइन की हुई थी। फिल्म का नाम था लव स्टोरी। ये साल उन्नीस सौ इक्यासी में रिलीज हुई थी। अपनी डेब्यू फिल्म से ही कुमार रातों रात स्टार बन गए। चौदह साल की एक्ट्रेस विजयता प्रताप के साथ पच्चीस साल के कुमार गौरव ने ऑन स्क्रीन रोमांस किया, जो उस जमाने में काफ़ी बड़ी बात थी। पर शायद इनकी किस्मत में कुछ और लिखा था। लव स्टोरी के बाद लगातार कुमार की फिल्में फ्लॉप हो रही थीं और इसी से वो स्ट्रेस में जा रहे थे। कुमार ने अपने पिता राजेंद्र पर दबाव बनाना शुरू किया। कुमार जानते थे कि उनके पिता के पास खूब पैसा है, वो उनकी मदद कर सकते हैं, पर राजेंद्र कुमार को फिल्म बनाने के लिए मना कर रहे थे। बाप बेटे के बीच इस बात को लेकर काफ़ी तनातनी भी चल रही थी। पर बीच में राजेंद्र कुमार की पत्नी शुक्ला कुमार आई। उन्होंने राजेंद्र को समझाया और बेटे कुमार के लिए फिल्म बनाने के लिए कहा। उस समय राजेंद्र कुमार ने बेटे के लिए फिल्म लवर्स बनाई। इसमें कुमार ने पद्मिनी कोल्हापुरी के साथ स्क्रीन शेयर की। फिल्म में इतना खर्च हुआ कि राजेंद्र को इसके लिए अपना बंगला तक गिरवी रखना पड़ गया। इसके बाद कुमार ने कई और फिल्में भी की, लेकिन सफलता नहीं मिली। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में राजेंद्र कुमार का भी निधन हो गया। कुमार ने आखिरी फिल्म साल दो हज़ार नौ में की थी। इसके बाद से वो गुमनामी की जिंदगी जी रहे हैं। हालांकि आज के समय में कुमार एक बिजनेसमैन हैं। अंत समय पर आकर ही उन्होंने पिता की बात मानी और हीरो बनने का सपना छोड़ दिया। वक्त रहते अगर वो पिता की बात मानते तो शायद जिंदगी में बड़ी तरक्की कर लेते। आप क्या कहेंगे इस पर? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।